यह चिकन का खीमा है आज हम बनाने वाले चिकन अफलातुन श्टार्टर्स यह इतना है और यह इतना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अद्रग लसन का पेश्च है थोड़ा सा इसमें और थोड़ा सा इसमें दालेंगे उसके बाद थोड़ा सा जीरा जीरा थोड़ा सा इसमें और थोड़ा सा इसमें और उसके बाद एक एक चम्मच गरम मसाला पाउडर इसमें एक चम्मच इसमें एक चम्मच और उसके बाद काली मिर्च का पाउडर अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अब इसके बाद मिर्ची का पेश्ट बना के हमने रखे ते वो और चनी का अठा एक एक चमब दान लेगा है इसमें और इसमें भी नमक दालेगे अब यह वाले खीमे में मैं थोड़ा सा ग्रीन कलर एट कर रहे हूँ क्योंकि मुझे कलरिंग पसंद है इसलिए अब यह पोई से पर हमने ले लिया है इसके पर सबसे पहले वाला चीका जो है ना ग्रीन कलर ऑगानी यह वाला वो इसको एद्धम पत्तिली सीरहर करकर दिछाएंगे सबसे पहले इसके अब अब आपन यह वाला भीयोली से थोड़ा से दालेगे तुम थोड़ा साही डालना है जादा नहीं अब इसके उपर आप उन ग्रीन कलर का जो चिकन था वो डालना है अब इसके उपर मॉज्रेला चीज उसको फिर आराम से फोल्ड करना है इस तरीके से इधर से इधर आतों से देख सकते हैं और इसको इसको करना है पर इसको इस तरफ से ऐसा करना है अब इसको चौकलेट का शोल्ड करते वैसे फोल्ड करना है और मैंने तिल गरम और के लिए रखा हुआ है एस से और इसको भी इनादा तर शादियों में ही रहता है यह अब इसका पूं जो तेल है उसमें फ्राइ करेंगे अब देखिए तीनों मैंने फ्राइ कर चुकिए अब हलका से आपन खोले गए गरह में यह है कि अचे से पप्चु का अदव है कि अब देखों अब देखों कि अब देखें कि फॉल्क्यकों में रखके आप रोकों कपिर करना है आप देख सकते हैं अब इसको फ्रेश क्रीम है उससे हमारे डीच बनके रडी है झाल झाल